पौष अमावस्या। पौष अमावस्या का भी बहुत अधिक महत्व माना जाता है। इस दिन को पितृदोष, कालसर्प दोष से मुक्ति पाने के लिए भी इस दिन उपवास रखने के साथ साथ विशेष पूजा अर्चना की जाती है। <clears throat> हिंदू कैलेंडर में नए चंद्रमा के दिन को अमावस्या कहते हैं। यह एक दिन महत्वपूर्ण दिन होता है, क्योंकि कई धार्मिक कृत्य केवल अमावस्या तिथि के दिन ही किए जाते हैं। अमावस्या जब सोमवार के दिन पड़ती है तो उसे Somvati Amavasya कहते हैं और अमावस्या जब शनिवार के दिन पड़ती है तो उसे Shani Amavasya कहते हैं। दरअसल हिंदू पंचांग का एक माह पंद्रह पंद्रह दिनों के दो भागों या पक्षों में विभाजित होता है, शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष। शुक्ल पक्ष में चंद्रमा की कला पूर्ण रूप लेती है और कृष्ण पक्ष में चंद्र कलाओं का क्षय होता है। मत अंतर के अनुसार एक मत शुक्ल पक्ष के पहले दिन या प्रतिपदा तिथि के माह की शुरुआत मानता है, वहीं दूसरा मत कृष्ण पक्ष के पहले दिन से माह का आरंभ मानते हैं। इसी क्रम में कृष्ण पक्ष का पंद्रहवां दिन या अंतिम तिथि अमावस्या कहलाती है। धर्म ग्रंथों में चंद्रमा की सोलहवीं कला को Ama कहा गया है। स्कंद पुराण का श्लोक है, Ama षोडशभागेक देवी प्रोक्ता महाकला संसिस्थता परमा माया देही नाम देह धारणे। जिसका अर्थ है कि चंद्रमंडल की Ama नाम की महाकला है, जिसमें चंद्रमा की सोलह कलाओं की शक्ति शामिल है, जिसका क्षय और उदय नहीं होता है। सरल शब्दों में कहें तो सूर्य और चंद्रमा के मिलन के काल को अमावस्या कहते हैं। दूसरे अर्थ में इस दिन चंद्रमा तथा सूर्य एक साथ रहते हैं, इसलिए शास्त्रों में इसके कई नाम आए हैं, जैसे अमावस्या, सूर्य चंद्र संगम, पंचदशी, अमावसी, अमावासी या अमामासी। अमावस्या को पर्व तिथि कहते हैं। यह तिथि को दान, पुण्य, जप, तप और व्रत करने का तो महत्व है ही, साथ ही इस तिथि को पितृ श्राद्ध भी बहुत महत्व है। इस व्रत को करने से व्यवहारिक जीवन की अनेक बाधाएं और कष्ट दूर होते हैं। संदेश यही है कि माता पिता और पूर्वजों को कभी न भूलें। उनके पीछे ही नहीं, उससे भी अधिक उनके साथ रहते हुए उनका और उनकी भावनाओं को सम्मान करने से हम सुखी और कलह मुक्त जीवन जी सकते हैं। उनके जीवन से हमें प्रेरणा लेना चाहिए।
ऐसी मान्यता है कि पितरों को मोक्ष प्राप्ति और सदगति के लिए अमावस्या का व्रत करना चाहिए। इस व्रत को करने से न केवल पितरों को मोक्ष एवं शांति मिलती है, बल्कि व्रतधारी को अमोघ फल की प्राप्ति होती है। हिंदू धर्म में अमावस्या तथा पूर्णिमा का विशेष महत्व है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार इस दिन स्नान, दान तथा अन्य धार्मिक कार्य किए जाते हैं। पौष अमावस्या के दिन अन्य अमावस्या की तरह पूर्वजों के पूजन का विधान है। अमावस्या पर भी गंगा, यमुना और नर्मदा आदि नदियों में हजारों भक्त डुबकी लगाकर पुण्य अर्जित करते हैं। पौष अमावस्या के दिन पवित्र नदियों जैसे गंगा, यमुना आदि नदियों में स्नान करके तिल को नदी में प्रवाहित करें। तत्पश्चात सूर्य देव को अर्घ एवं पितरों का तर्पण करें। इस दिन ब्राह्मणों एवं गरीब को यथाशक्ति दान दें। पौष अमावस्या व्रतधारी के लिए लाभकारी होता है। जो व्रती Amavasya Vrat को विधि विधान एवं शुद्ध मन से करता है, उसकी मनोकामनाएं अवश्य पूरी होती हैं। वेदों में कहा गया है कि दर्श पौर्ण मास यायाम यजेत, अर्थात अमावस्या और पूर्णमासी को निश्चित ही यज्ञ करना चाहिए। इस दिन निराहार रहते हुए व्रत रखना चाहिए। इस दिन किसी भी प्रकार की तामसिक वस्तुओं का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन शराब आदि नशे से दूर रहना चाहिए। इससे शरीर पर ही नहीं, आपके भविष्य पर भी दुष्परिणाम हो सकते हैं। जानकार लोग यह कहते हैं कि चौदस, अमावस्या और प्रतिपदा उक्त तीन दिन पवित्र बने रहने में ही भलाई है।